नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपनी YouTube channel top trending GK में। दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले हैं Railway NTPC एग्जाम 2020-21 की ऑल 125 पारी में जो स्पोर्ट यानी खेल से संबंधित टोटल 120 सवाल पूछे गए थे, उसमें से पार्ट फर्स्ट में अपन ने 60 सवाल कवर किए थे। ये पार्ट सेकंड रहेगा जिसमें बचे हुए और 60 सवाल एक्स्ट्रा फैक्ट सही जानने वाले हैं। स्पोर्ट वो टॉपिक है जो current affairs की दृष्टि से आने वाले सीबीटी टू जो एनटीपीसी का एग्जाम हो गया या फिर ग्रुप डी एग्जाम हो गया, इनसे यहाँ से सवाल रिपीट होंगे क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल, बहुत ज़्यादा सवाल एनटीपीसी में यहाँ से पूछे गए थे। ये सारे सवाल डाटा अपडेट कर दिया गया है, current affairs की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहेगा। इसकी pdf फाइल के लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो ये पार्ट टू में सारे बच्चे हुए सवाल कवर हो जाएंगे। ये सभी इंपॉर्टेंट सवाल जाने उससे पहले मैं आपको बता दूं, आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हो, अपनी तैयारी को परखने के लिए ऑल इंडिया में आपकी क्या रैंक आ सकती है, एग्जाम से पहले यहाँ पर आपका टाइम मैनेजमेंट भी सही हो जाएगा और कॉन्फिडेंस लेवल और बढ़ने वाला है। तो आप डेली एक मॉक टेस्ट जरूर लगेगा। मॉक टेस्ट के लिए टेस्ट बुक इसलिए बेहतरीन है क्योंकि यहाँ पर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सारे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट एक ही पास के अंतर्गत अनलिमिटेड आप प्रैक्टिस कर सकते हो, जो भी आपके लिए सूटेबल पास है। इसमें यदि आप टीटीजी के कूपन कोड अप्लाई करते हो तो एक्स्ट्रा चालीस रुपये का और डिस्काउंट मिलने वाला है। यहाँ पर यदि आप रेलवे की तैयारी कर रहे हो, पैरेलल में एसएससी कर रहे हो, बैंकिंग कर रहे हो या फिर अदर किसी आपके स्टेट लेवल गवर्नमेंट एग्जाम्स के सारे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट आपको एक ही पास के अंतर्गत मिल जाएंगे। एग्जाम में जो पैटर्न और डैशबोर्ड मिलता है उसी टाइप से यहाँ पर आप प्रैक्टिस कर सकते हो और आप देख सकते हो सारे एग्जाम्स के यहाँ पर मॉक टेस्ट अवेलेबल है। एसएससी का है, स्टेट लेवल हो गए। तो ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, क्लिक करके वहाँ से आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए कंटिन्यू कर लेते हैं जो स्पोर्ट्स से संबंधित एनटीपीसी एग्जाम में सवाल पूछे गए थे, देख लेते हैं जो बचे हुए सिक्सटी सवाल एक्स्ट्रा फैक्ट सही जानते हैं। देखिएगा पहला सवाल, सर्वाधिक फ्रेंच ओपन विजेता। ग्रैंड स्लैम में बात करें टेनिस टूर्नामेंट जो फ्रेंच ओपन होता है, सबसे अधिक फ्रेंच ओपन विजेता है, यानी जो मेन सिंगल कैटेगरी की बात करें तो मोस्ट सिंगल टाइटल है वो राफेल नडाल के नाम है। इन्होंने टोटल तेरह बार फ्रेंच ओपन है मेन सिंगल्स जो प्रतियोगिता रहती है उसमें राफेल नडाल ने तेरह बार ये टाइटल इनके नाम है। मोस्ट डबल टाइटल जो फ्रेंच ओपन की बात करें तो रॉय एमरसन के पास में है, छह टाइटल ये जीत चुके हैं सबसे ज़्यादा डबल्स कैटेगरी में। अब देखिए ये तो हो गए आपके फ्रेंच ओपन। इसी प्रकार से ग्रैंड स्लैम में अन्य जो ऑस्ट्रेलियन ओपन आपको पता होना चाहिए, विम्बलडन है, यूएस ओपन है, ये सभी भी कौन सबसे ज़्यादा जीत चुका है आपको पता होना चाहिए। जैसे ऑस्ट्रेलियन ओपन की बात करूँ तो मोस्ट सिंगल टाइटल है वो नोवाक जोकोविच के नाम है, टोटल नौ बार ये जीत चुके हैं। मोस्ट डबल टाइटल में एड्रियन क्विस्ट हैं जो दस बार ये जीत चुके हैं। अब बात कर लेते हैं विम्बलडन की, तो विम्बलडन में most single title Roger Federer आठ टाइटल इनके नाम है। मोस्ट डबल के केस में टॉड वुडब्रिज जिनके नाम नो टाइटल है। देखिएगा अगला सवाल, 2003 IAAF यानी यहाँ पर बात हो रही है international association of athletics federation की, तो 2003 का जो IAAF world championship in athletics भारतीय महिला मेडल विजेता कौन रही है? तो भारतीय महिला मेडल विजेता किसमें IAAF जो 2003 का टूर्नामेंट हुआ ये एथलेटिक्स का, तो अंजू बॉबी जॉर्ज हैं। ये पेरिस में आयोजित लॉन्ग जंप में इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। तो 2003 की IAAF world championship athletics में भारतीय महिला जिन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है, नाम है अंजू बॉबी जॉर्ज है। नेक्स्ट दोस्तों जो आईएएएफ वर्ल्ड चैंपियनशिप होने वाली है, वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप है, ये 2022 में कहाँ पर होगी? तो ये यूनाइटेड स्टेट में होने वाली है। कहाँ पर? ओरेगन यूनाइटेड स्टेट में। 2019 में वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप कहाँ पर हुई थी? दोहा कतर में आयोजित हुई थी 2019 में। देखिएगा अगला सवाल, 2019 का जो सुदीरमन कप है वो चीन ने किस देश को हराकर जीता था? यानी यहाँ पर उप विजेता कौन सा देश रहा है? सुदीरमन कप जो 2019 में हुआ है तो उप विजेता रहा है यहाँ पर जापान। विजेता कौन रहा है? चाइना। ये जो सुदीरमन कप है किस स्पोर्ट से संबंधित है? तो ये बैडमिंटन की एक चैंपियनशिप है। 2017 में साउथ कोरिया जीती थी, 2021 में ये फिनलैंड में आयोजित होने वाला है। देखिएगा अगला सवाल, 2019 में टेबल टेनिस में द्रोणाचार्य अवार्ड किसको मिला है? टेबल टेनिस में द्रोणाचार्य अवार्ड जो 2019 का पूछा है तो संदीप गुप्ता को मिला है, जो कि मनिका बत्रा के कोच है। आपको पता होना चाहिए द्रोणाचार्य अवार्ड किनको मिलता है? जो खेल प्रशिक्षक यानी कोच है। तो मनिका बत्रा टेबल टेनिस की प्लेयर हैं और ये इनके कोच है संदीप गुप्ता को 2019 में द्रोणाचार्य अवार्ड मिला है। 2018 में टेबल टेनिस द्रोणाचार्य की बात करें तो ए श्री निवासो राव को दिया गया है। और द्रोणाचार्य अवार्ड अलग अलग कैटेगरी है, एक तो लाइफ टाइम कैटेगरी, एक रेगुलर कैटेगरी। और 2020 में जो द्रोणाचार्य अवार्ड दिया गया है लाइफ टाइम कैटेगरी में आप देख सकते हो कौन से स्पोर्ट में किस कोच को दिया गया, जैसे धर्मेंद्र तिवारी को तीरंदाजी में, स्वर्गीय पुरुषोत्तम राय को एथलेटिक्स में दिया गया है, शिव सिंह को मुक्केबाजी में, रोमेश पठानिया को हॉकी में, कृष्णन कुमार हुड्डा कबड्डी में, विजय भालचंद्र मुनीश्वर है पैरा पावर लिफ्टिंग में, नरेश कुमार को टेनिस है और ओम प्रकाश दहिया को ये द्रोणाचार्य अवार्ड 2020 में कुश्ती में दिया गया है। अब देख लेते हैं रेगुलर कैटेगरी में 2020 में तो जुड फेलिक्स को दिया गया है हॉकी में, योगेश मालवीय मलखम, जसपाल राणा निशानेबाजी, कुलदीप कुमार हंडू वुशु, गौरव खन्ना पैरा बैडमिंटन में। द्रोणाचार्य जो अवार्ड में कितनी राशि दी जाती है तो आजीवन लाइफ टाइम कैटेगरी में यहाँ पर 15 लाख रुपए का रिवार्ड दिया जाता है और जो नियमित कैटेगरी उसमें 10 लाख रुपए का। देखिएगा नेक्स्ट सवाल, 2026 का जो फीफा वर्ल्ड कप है उसका आयोजन कहाँ पर नहीं होगा? तो तीन जगह यहाँ पर आयोजन होने वाला है फीफा वर्ल्ड कप 2026 का। कहाँ पर? कनाडा में जरूर होगा, मैक्सिको में होगा और यूनाइटेड स्टेट में होगा, ब्राजील में नहीं होगा। तो ब्राजील ए करेक्ट हो जाएगा। 2026 का फीफा वर्ल्ड कप आपको याद रखना है, कनाडा, मैक्सिको और यूनाइटेड स्टेट में होने वाला है, कनाडा, मैक्सिको और यूएस में। प्रथम फीफा वर्ल्ड कप कब हुआ था? 1930 में। कहाँ पर? उरुग्वे में। कितनी टीमों ने भाग लिया था? 16 टीमों ने। अब आपको पता ये भी होना चाहिए क्योंकि इससे प्रीवियस वीडियो मैंने बताया सबसे अधिक बार विजेता टीम फीफा वर्ल्ड कप में ब्राजील रही है, 5 टाइटल इनके नाम है। नेक्स्ट आपके 2022 में फीफा वर्ल्ड कप कतर में होने वाला है। इससे पहले 2018 में जो फीफा वर्ल्ड कप हुआ था रशिया में, जिसमें चैंपियन टीम फ्रांस रही है, रनर अप यानी उप विजेता क्रोएशिया रही है, थर्ड स्थान पर बेल्जियम है। 32 टीमों ने 2018 में भाग लिया था।
2020 के इटालियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट में विजेता कौन रहे हैं? तो इटालियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2020 की बात करें तो मेन सिंगल्स में नोवाक जोकोविच जो सर्बिया से हैं, वुमेन सिंगल्स में सिमोना हालेप जो रोमानिया से हैं। ये एक क्ले कोर्ट पर खेला जाने वाला आउटडोर गेम्स हो जाता है टेनिस का, तो क्ले कोर्ट में खेला जाता है इटालियन ओपन। अब 2021 में भी ये टूर्नामेंट हो चुका है, तो इसके डाटा भी आपको पता होना चाहिए। 2021 में इटालियन ओपन में men single Rafael Nadal, women single Iga Swiatek जो पोलैंड से हैं। नेक्स्ट देखिएगा 2019 का स्नूकर चैंपियनशिप विजेता कौन रहे हैं? तो 2019 के वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप की बात करें तो चैंपियन रहे हैं जुड ट्रम्प जो कि इंग्लैंड से। जुड ट्रम्प रहे हैं 2019 के वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप के चैंपियन। अब 2021 का भी हो चुका, तो ये एक स्पेशली आपके लिए करंट अफेयर रहेगा। 2021 के वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप के चैंपियन कौन रहे? तो मार्क सेल्बी रहे हैं, ये भी इंग्लैंड से हैं। 2020 के वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप के विजेता रहे थे रोनी ओ सुलिवन जो भी इंग्लैंड के हैं। तो ये तीनों ही फैक्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। आपको 2019 का पूछा गया है तो जो ट्रम्प है, 2020 का पूछ रहे तो रोनी ओ सुलिवन हो जाएंगे। 2021 के वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप में चैंपियन रहे हैं मार्क शेल्बी। कौन? मार्क शेल्बी रहे हैं। बाकी 2019 के जो इंडियन ओपन स्नूकर टूर्नामेंट हुए हैं उसमें चैंपियन रहे थे मैथ्यू सेल्ट, और IBSF world snooker championship है उनमें चैंपियन रहे हैं मोहम्मद आसिफ। नेक्स्ट देखिएगा All England Open badminton championship 2019 में मेन सिंगल्स में विजेता कौन रहा है? बात हो रही है बैडमिंटन जो चैंपियनशिप हुई है 2019 में ऑल इंग्लैंड ओपन जो इस टूर्नामेंट का नाम है, मेन सिंगल्स में विजेता कौन रहे हैं? तो केंटो मोमोटा रहे हैं जो कि जापान से हैं। और विमेन सिंगल की बात करूं तो चैन यूफेई ये चाइना से हैं। तो All England Open badminton championship 2019 में मेन सिंगल विजेता केंटो मोमोटा और वुमेन सिंगल के चैन यूफेई हैं। 2020 के भी डाटा है, 2021 में भी यहाँ पर ये टूर्नामेंट हो चुका है ऑल इंग्लैंड ओपन का। 2020 में मेन सिंगल्स में विक्टर एक्सेलसन रहे हैं। 2020 में All England Open women singles का जो अवार्ड दिया गया है, जो चैंपियन रही वो ताइपेई ताई तजू यिंग रही है, चाइना से हैं। 2021 की बात करें तो ऑल इंग्लैंड ओपन ये टूर्नामेंट किसका है? बैडमिंटन का है। तो All England Open badminton championship 2021 में मेन सिंगल्स के विजेता है ली जी जिया। कौन है? ली जी जिया जो मलेशिया से हैं। वुमेन सिंगल्स के हैं नोजोमी ओकुहारा जो जापान से है। तो Nozomi Okuhara women singles 2021 All England badminton Open championship की विजेता है। बात कर लेते हैं यहाँ पर BWF world tour finals 2019 की, तो मेन सिंगल्स की केंटो मोमोटा को। 2020 में BWF world tour finals में मेन सिंगल एंड्रेस एंटोनसन और वुमेन सिंगल ताइपेई ताई तो जो यिंग को दिया गया है। नेक्स्ट वन देखिएगा 2019 लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट अवार्ड के लिए नामांकित होने वाली प्रथम भारतीय खिलाड़ी कौन है? तो 2019 में लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट अवार्ड के लिए जो नामांकित हुई थी वो प्रथम भारतीय खिलाड़ी का नाम है विनेश फोगाट। और जो अवार्ड दिए गए हैं लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट अवार्ड 2019 के तहत, जो come back of the year category में विजेता रहे हैं टाइगर वुड्स रहे हैं, ये अमेरिकन गोल्फर हैं। बाकी आपको 2020 और 2021 में भी ये अवार्ड दिए जा चुके हैं जो लॉरियस अवार्ड हैं। तो 2020 में जो ये कौन सा एडिशन है, बीसवां संस्करण है लॉरियस अवार्ड का, जो स्पोर्ट अवार्ड का। 2020 में world sportman of the year का अवार्ड दिया गया है Lewis Hamilton and Lionel Messi को। World sport woman of the year का दिया गया है सिमोनी बेल्स को दिया गया है। ये दोनों ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं लॉरियस अवार्ड 2020 में, जो world sportman of the year और world sport woman of the year का अवार्ड किसे दिए गए। बाकी अलग अलग कैटेगरी में ये अवार्ड दिए जाते हैं, जैसे world team of the year South African national men's rugby team को, world breakthrough of the year Egan Bernal को, world comeback of the year Sophia Floersch को, world sport person of the year with disability Oksana Master को दिया गया, world action sport person of the year ये दिया गया है चोले किम को। और ये सभी आप कैटेगरी देख सकते हो। और लॉरेंस स्पोर्ट अवार्ड 2021, तो लॉरेंस स्पोर्ट अवार्ड 2021 का डाटा भी यहाँ पर आ चुका है। तो Laureus world sport man of the year Rafael Nadal को दिया गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, दोनों ही लाइन देख लीजिएगा। Laureus world sport woman sorry sport man का राफेल नडाल का और स्पोर्ट वुमन का नोआमी ओस्का को दिया गया है। और बाकी जो Laureus world team of the year है ये बैरिन मुनिच को दिया गया है। Laureus world breakthrough of the year है पैट्रिक मोहमेंस को, Laureus world comeback of the year का मैक्स पेरेट को दिया गया है। अगला सवाल देखिएगा, भारत में ओलंपिक में फर्स्ट टाइम कब भाग लिया था? इंडिया ने ओलंपिक में पहली बार सन 1900 में भाग लिया था। India first participated at the Olympic games in, ये 1900 में भारत ने भाग लिया था, जो पेरिस ओलंपिक हुआ था, जिसमें एकमात्र खिलाड़ी नॉर्मन प्रिचार्ड जो एंग्लो इंडियन हैं, इनके साथ भारत ने भाग लिया था, जिसने एथलेटिक्स में दो रजत पदक जीते थे। तो 1900 में पेरिस ओलंपिक में भारत ने पहली बार ओलंपिक में पार्टिसिपेट किया था। फर्स्ट यहाँ पर बात करूँ, sent a team to the summer Olympics. देखिए ये तो एक खिलाड़ी ने भाग लिया था, 1900 में इंडिया में भाग लिया था, लेकिन नॉर्मन प्रिचार्ड जो एकमात्र थे, लेकिन भारत ने टीम भेजी थी जो ओलंपिक में फर्स्ट जो टीम है वो समर ओलंपिक 1920 में भेजी थी। और इंडिया का प्रथम ओलंपिक गोल्ड है वो 1928 के एम्स्टर्डम जो ओलंपिक हुआ था, फील्ड हॉकी में भारत ने गोल्ड जीता था। कुल नौ गोल्ड मेडल भारत अब तक जीत चुका है, जिसमें से आठ हॉकी के हैं, एक शूटिंग का है, सात सिल्वर जीत चुका है, बारह ब्रॉन्ज, यानी टोटल अट्ठाईस मेडल ओलंपिक में भारत के पास में है। अभिनव बिंद्रा है, ये ओलंपिक में गोल्ड जीते हैं, जो यहाँ पर शूटिंग का एक दे रखा है। 2008 की बीजिंग ओलंपिक में अभिनव बिंद्रा ने गोल्ड जीता था, ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। बाकी India's first individual medal at the Olympic game at the 1952 games in Helsinki when Khashaba Jadhav won the bronze in free style wrestling. तो ये बात हो रही है इंडिविजुअल की। इससे पहले जो हॉकी का टीम ने जीता है, लेकिन व्यक्तिगत रूप से केवल खिलाड़ी ने जो मेडल जीता ओलंपिक में वो आया था उन्नीस सौ बावन में, जो कि हेलसिंकी में ओलंपिक हुआ था। इसमें खाशाबा जाधव ने ब्रॉन्ज मेडल जीता था फ्री स्टाइल रेसलिंग में। First modern Olympic took place, देखिए पहला जो ओलंपिक हुआ था मॉडर्न आधुनिक ओलंपिक, वो कहाँ पर? एथेंस में हुआ था अट्ठारह सौ छियानवे में। भारत ने कब भाग लिया था? उन्नीस सौ में लिया था पहली बार। तो ये सभी ओलंपिक से संबंधित भारत के जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है जहाँ से अक्सर सवाल आ सकते हैं, तो ज़रूर चेक कर लेना एक बार दोबारा। देखिएगा अगला सवाल, दो हज़ार सोलह में summer para Olympic men's javelin throw यानी जो भाला फेंक में स्वर्ण पदक किसने जीता था, या फिर जो भाला फेंक में गोला फेंक में रजत पदक किसने जीता, दोनों ही मैं आपको बता देता हूं। दो हज़ार सोलह का जो समर पैरा ओलंपिक हुआ था, जेवलिन थ्रो में जो गोल्ड मेडल जीता है वो देवेंद्र झाझड़िया ने जीता है। देवेंद्र झाझड़िया ने गोल्ड मेडल जीता है summer para Olympics javelin throw में, ठीक है। बाकी दो हज़ार सोलह समर पैरा ओलंपिक की बात करें तो मरियप्पन थंगावेलू ने हाई जंप में गोल्ड मेडल जीता था। दीपा मलिक ने वुमेन शॉट पुट गोला फेंक में सिल्वर मेडल जीता था। वरुण सिंह भाटी ने मेंस हाई जंप में ब्रॉन्ज मेडल जीता था। भारत रियो डे जेनेरियो में आयोजित दो हज़ार सोलह समर पैरा ओलंपिक में कितने गोल्ड भारत ने जीते हैं? दो गोल्ड जीते हैं, एक सिल्वर और एक ब्रॉन्ज मेडल। इसी के साथ भारत की रैंक रही है तैंतालीसवीं। बात हो रही है दो हज़ार सोलह समर पैरा ओलंपिक की। दो गोल्ड कौन से? एक तो यहाँ पर आप देख सकते हो देवेंद्र झाझड़िया, सेकंड जो मरियप्पन थंगावेलू ने मेंस हाई जंप में गोल्ड जीता है, और एक सिल्वर जो यहाँ पर दीपा मलिक ने वुमेन शॉट पुट गोला फेंक में, आपको जो पूछा है गोला फेंक का, तो दीपा मलिक हो जाएगा शॉट पुट में सिल्वर मेडल जीता था। एक ही ब्रॉन्ज मेडल जो वरुण सिंह भाटी ने जीता है हाई जंप में ब्रॉन्ज मेडल। तो ये सारे पैरा ओलंपिक के कवर हो गए हैं। बाकी जो भारत ने दो हज़ार सोलह के रियो ओलंपिक में भारत ने एक सिल्वर और एक ब्रॉन्ज मेडल जीता था। सिल्वर पीवी सिंधु ने बैडमिंटन में जीता था और ब्रॉन्ज मेडल साक्षी मलिक ने रेसलिंग में जीता था। ये सारे फैक्ट कवर हो चुके हैं। अप्रैल दो हज़ार उन्नीस में मीना कुमारी मैसनम ने किस खेल में स्वर्ण पदक जीता था? अप्रैल दो हज़ार उन्नीस में मीना कुमारी मैसनम ने boxing world cup in Cologne Germany में जो हुआ था, इसमें चौपन किलोग्राम कैटेगरी में इन्होंने बॉक्सिंग में गोल्ड मेडल जीता था। दो हज़ार सोलह के रियो ओलंपिक में बैडमिंटन में महिला एकल स्वर्ण पदक किसने जीता है? महिला एकल वुमेन सिंगल जो बैडमिंटन में दो हज़ार सोलह के रियो ओलंपिक में स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो कैरोलिना मैरिन ने जीता है। कैरोलिना मैरिन जो स्पेन से हैं और जो सेकंड रैंक रही थी सिल्वर मेडल वो भारत की पीवी सिंधु ने जीता था। बैडमिंटन दो हज़ार सोलह का समर ओलंपिक में मेन सिंगल्स है वो चैन लोंग ने ये गोल्ड मेडल जीता था। दो हज़ार अठारह एशियन गेम्स में सबसे अधिक मेडल किस देश ने जीते हैं? तो दो हज़ार अठारह के एशियन गेम्स में सर्वाधिक मेडल चाइना के नाम है, दो सौ नब्बे मेडल चाइना ने जीते हैं, 132 गोल्ड थे, बानवे सिल्वर, छियासठ ब्रॉन्ज थे। अब आपको पता ये भी होना चाहिए कि एशियन गेम्स में भारत की क्या स्थिति रही है 2018 में। 2018 के एशियन गेम्स में जो कि जकार्ता एंड पालमबेंग इंडोनेशिया में आयोजित हुए हैं, इंडिया की रैंक आठवीं रही है। इंडिया ने 15 गोल्ड, 24 सिल्वर, 30 ब्रॉन्ज के साथ टोटल 69 मेडल जीते थे। तो यहाँ पर 15 गोल्ड, 24 सिल्वर, 30 ब्रॉन्ज यानी उनहत्तर मेडल भारत ने और रैंक रही है आठवीं। हुए कहाँ पर है 2018 के एशियन गेम्स? तो आप कहेंगे इंडोनेशिया में। नेक्स्ट 2022 में एशियन गेम्स है, इससे अलग से एनटीपीसी में सवाल भी आ चुका है कि 2022 में एशियन गेम्स कहाँ पर होंगे, तो हांगझाऊ और जेंजियांग चाइना में होने वाले हैं। नेक्स्ट में देखिएगा 2019 I double S F world cup में 10 मीटर एयर राइफल में गोल्ड मेडल किसने जीता है? अपूर्वी चंदेला ने। ये नई दिल्ली एंड म्यूनिक जर्मनी में हुआ था। 2019 का I double S F world cup में 10 मीटर एयर राइफल में गोल्ड जीता है अपूर्वी चंदेला ने। पुतिन चीन है। देखिए ये जो आपके I double S F world cup है अलग अलग जगह आयोजित होता है। जो नई दिल्ली में हुआ था इसमें 10 मीटर एयर राइफल में गोल्ड जीता था अपूर्वी चंदेला ने। जो पुतिन चाइना में हुआ अलग अलग फेजेस में, तो गोल्ड 10 मीटर एयर राइफल में ये जीता है एलवेनिन वाला रिवेन ने। और फर्स्ट रैंक यहाँ पर रही है I double S F world cup में भारत की रही है 21 गोल्ड, 6 सिल्वर, 3 ब्रॉन्ज थी। 2021 में ये देखिए जो I double S F world cup 2021 में नई दिल्ली में हुए हैं, इसमें 50 मीटर राइफल में जो गोल्ड जीता है वो ऐश्वर्या प्रताप सिंह तोमर ने जीता है। देखिए ये इंडिया से हैं, इसलिए यहाँ से आपको पता होना चाहिए भारत से किन्होंने कौन सा मेडल जीता है 2021 में I double S F में। तो I double S F 2021 का भी आपको ये काफ़ी इंपॉर्टेंट current affairs की दृष्टि से हो जाते हैं। तो I double S F world cup 2021 जो नई दिल्ली में हुआ, इसमें 10 मीटर एयर राइफल में ब्रॉन्ज जीता है वो देव्यांश सिंह पंवार ने जीता है। और जो 25 मीटर रैपिड फायर पिस्टल में सिल्वर जीता है वो विजय वीर सिद्धू ने जीता और 10 मीटर एयर पिस्टल में सौरभ चौधरी ने सिल्वर जीता है। अगला सवाल देखिएगा, आईसीसी वर्ल्ड कप 2019 का फाइनल कहां पर हुआ था? तो ये लॉर्ड्स लंदन में हुआ था। आईसीसी वर्ल्ड कप 2019 का फाइनल लॉर्ड्स लंदन में 14 जुलाई 2019 को हुआ था। और 2019 का जो क्रिकेट वर्ल्ड कप हुआ है ये इंग्लैंड एंड वेल्स में आयोजित हुआ है, जिसमें चैंपियन इंग्लैंड रही थी जो उनका प्रथम टाइटल हो जाएगा। रनर अप उप विजेता न्यूजीलैंड रही है। और इस पूरी सीरीज में player of the series Kane Williamson रहे हैं। सबसे ज़्यादा रन वैसे रोहित शर्मा ने बनाए थे 648 रन। सबसे अधिक विकेट है मिचेल स्टार्क ने लिए थे 27 विकेट। ओलंपिक में सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल जीतने वाले स्विमर कौन है? ओलंपिक में सर्वाधिक गोल्ड मेडल है माइकल फेल्प्स के नाम है। इन्होंने टोटल 28 कितने 28 यहाँ पर मेडल जीते हैं, जिसमें से 23 तो गोल्ड हैं, 3 सिल्वर हैं, 2 ब्रॉन्ज है। तो सर्वाधिक मेडल इन्हीं के नाम हैं इंडिविजुअल में। नेक्स्ट वन देखिएगा, विश्व चैंपियनशिप में 6 गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली महिला मुक्केबाज कौन है? तो 6 गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली महिला मुक्केबाज विश्व चैंपियनशिप में मैरी कॉम हो जाएगी। ये फर्स्ट फीमेल बॉक्सर हैं जो कि 6 गोल्ड मेडल जीत चुकी है वर्ल्ड चैंपियनशिप में।
किसको ओलंपिक में शूटिंग में कोई भी मेडल नहीं मिला है? इनमें से किन को ओलंपिक में स्पेशली शूटिंग में कोई भी मेडल नहीं मिला है? तो जीतू रॉय को ओलंपिक में कोई भी मेडल नहीं मिला शूटिंग में। तो ये I double S F world shooting championship 2014 में इन्हें सिल्वर जरूर मिला है, लेकिन ओलंपिक की बात हुई तो ओलंपिक में जीतू राय को कोई भी मेडल नहीं मिला है। बाकी राज्यवर्धन सिंह राठौड़ को 2004 के जो एथेंस ओलंपिक हुआ था इसमें सिल्वर मेडल मिला था। विजय कुमार को 2012 के लंदन ओलंपिक में सिल्वर जीत चुके हैं। गगन नारंग 2012 के लंदन ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम कर चुके हैं। नेक्स्ट देखिएगा सवाल नंबर 80, 2023 का एशियाई फुटबॉल कप कहां पर होगा? 2023 का एशियाई फुटबॉल कप है ये चाइना में होने वाला, कहां पर? चाइना में। 2019 का एएफसी एशियन कप हुआ था यूनाइटेड अरब अमीरात में, जिसमें चैंपियन रही थी कतर, जो उनका पहला टाइटल है। तो 2023 का आपको पता होना चाहिए चाइना में होगा। इससे पहले 2019 में यूएई में आयोजित हो चुका है। 2022 एशियन गेम्स कहाँ पर आयोजित होंगे? 2022 में एशियन गेम्स हैं ये हांगझाऊ और झेजियांग चाइना में होने वाले हैं। 2022 के एशियन गेम्स में ऊपर बता भी चुका हूँ। 2018 में एशियन गेम्स हैं ये कहाँ पर हुए थे? तो इंडोनेशिया में हुए थे, जिसमें इंडिया की रैंक 8वीं रही है। सबसे अधिक मेडल चाइना ने जीते थे। अगला सवाल देखिएगा, निम्न में से कौन सा खिलाड़ी कोई ओलंपिक मेडल नहीं जीता है? तो ओलंपिक के केस में इनमें से कौन सा खिलाड़ी कोई भी मेडल नहीं जीता है? तो गीता फोगाट हो जाएगा। ये फर्स्ट, देखिए गीता फोगाट ने मेडल नहीं जीता, लेकिन इनका रिकॉर्ड क्या है? ये फर्स्ट इंडियन फीमेल रेसलर है जो कि क्वालिफाई हुई है ओलंपिक समर गेम्स में। क्वालिफाई जरूर हुई है लेकिन इन्होंने मेडल नहीं जीता था, तो क्वालिफाई के केस में ये फर्स्ट इंडियन फीमेल रेसलर हो जाएगी। बाकी योगेश्वर दत्त ने ब्रॉन्ज मेडल जीता था 2012 के लंदन ओलंपिक में। साक्षी मलिक ने रियो डी जेनेरियो में जो 2016 का ओलंपिक हुआ था इसमें ब्रॉन्ज मेडल, और सुशील कुमार ये ओलंपिक गेम्स में ब्रॉन्ज मेडल जीत चुके हैं 2008 के बीजिंग ओलंपिक में। दो मेडल इन्होंने जीते हैं। 2012 के लंदन ओलंपिक में सिल्वर मेडल सुशील कुमार के नाम है। किस टीम ने सबसे ज़्यादा बार फीफा वर्ल्ड कप जीता है? तो मोस्ट सक्सेसफुल टीम ब्राजील है, 5 टाइटल इनके नाम है। नेक्स्ट फीफा 2022 में कतर में होगा। 2018 का जो चैंपियन रहा वो फ्रांस रहा। ये सभी डाटा कवर कर चुके हैं। नेक्स्ट देखिएगा 2019-20 ला लीगा चैंपियन टीम कौन सी रही है? तो रियल मैड्रिड। 2019-20 ला लीगा चैंपियन टीम है रियल मैड्रिड है। 1929 को स्थापित ये स्पेन की सबसे उच्चतम फुटबॉल लीग है ला लीगा। भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कप्तान कौन है? तो India men's national field hockey team के जो कैप्टन है वो मनप्रीत सिंह हैं, और भारत की women national field hockey team की कप्तान रानी रामपाल है। नेक्स्ट वन, आईसीसी पैनल में शामिल होने वाले प्रथम भारतीय महिला रेफरी। आईसीसी पैनल में शामिल होने वाली ये प्रथम भारतीय महिला रेफरी नाम है जीएस लक्ष्मी है। ये जो मेंस का ओडीआई वर्ल्ड कप हुआ था लीग 2 में यूएसए वर्सेज यूएई मैच जो हुआ था 8 दिसंबर को 2019 में, तो प्रथम बार रेफरी की भूमिका इन्होंने निभाई थी जीएस लक्ष्मी ने। और अगले सवाल की ओर मूव करते हैं, नवंबर 2020 तक फीफा वर्ल्ड रैंकिंग में नंबर 1 कौन सी टीम थी? नवंबर 2020 की बात करें फीफा वर्ल्ड रैंकिंग में नंबर 1 टीम है बेल्जियम, सेकंड है फ्रांस। अगला सवाल, सचिन तेंदुलकर किस टीम के खिलाफ अपना सौवां शतक लगाया था? सचिन तेंदुलकर ने बांग्लादेश के खिलाफ अपना सौवां शतक लगाया था। ये शतक कब लगाया था इन्होंने? तो 114 रन बनाए थे 2012 के एशिया कप में इन्होंने, जो कि उनचासवां ओडीआई सेंचुरी ये मारे थे। और टोटल शतक के केस में ये सौवां अंतर्राष्ट्रीय शतक था और ओडीआई सेंचुरी ये उनचासवां था। तो 114 रन लगाए थे इन्होंने 2012 में एशिया कप में बांग्लादेश के विरुद्ध में। और उनका जो नाइन्टी नाइन्थ सेंचुरी था वो साउथ अफ्रीका के विरुद्ध था अप्रैल 2011 में। नेक्स्ट देखिएगा, दिसंबर 2020 तक भारतीय नेशनल फील्ड हॉकी टीम के कोच कौन है? भारतीय नेशनल हॉकी टीम है तो कोच हैं ग्राम रेड है, कैप्टन मनप्रीत सिंह है। हॉकी इंडिया के अध्यक्ष कौन है? तो वो है निगमोम्बम है। इंडिया नेशनल फुटबॉल टीम जो मेल टीम है इनके कोच हैं इगोर स्टीमैक है। तो ये आपको पूछा था हॉकी के ग्राम रेड हैं। फुटबॉल टीम के कोच हैं इगोर स्टीमैक है। कप्तान फुटबॉल टीम के सुनील छेत्री हैं। इंडिया नेशनल क्रिकेट टीम के कोच है रवि शास्त्री। नेक्स्ट देखिएगा, कौन भारतीय टेस्ट टीम के विकेट कीपर नहीं रहे हैं? तो कौन रहे हैं ये आपको यदि पता है तो आप इजीली इसको अलग कर सकते हो। कौन भारतीय टेस्ट टीम के विकेट कीपर, तो ये सभी टेस्ट टीम के विकेट कीपर रहे हैं, पूरा आप देख सकते हो। जनार्दन नावले हैं और इसके अलावा यहाँ पर हैं दत्ताराम हिंडेलकर हैं, दिलवार हुसैन हैं। ये सभी एक बार आप देख सकते हो, pdf फाइल में भी आपको मिल जाएगा। बाकी ये आप गूगल से भी सर्च कर सकते हो। इंडियन टेस्ट टीम के कप्तान ये रहे हैं सी के नायडू हैं। काफ़ी बड़ी लिस्ट है, इसके लिए मैं इसको स्किप कर रहा हूँ। और नेक्स्ट में देखिएगा, न्यूयॉर्क के मेडिसन स्क्वायर गार्डन में कुश्ती लड़ने वाले पहले भारतीय पहलवान। तो न्यूयॉर्क की जो मेडिसिन स्क्वायर गार्डन में कुश्ती लड़ने वाले प्रथम भारतीय पहलवान हैं, इनका नाम है Bajrang Punia. World number one wrestler Bajrang Punia New York के मेडिसिन स्क्वायर गार्डन में 6 मई 2019 को दो बार के यूएस चैंपियन जिनका नाम है यी आनी दिया कोम्हालिस से कुश्ती प्रतियोगिता में ये शामिल हुए थे और इस मुकाबले को grapple at the garden beat the street के नाम से भी जाना जाता है। 2019 के FIFA women world cup champion कौन रहा है? तो फीफा वुमन वर्ल्ड कप 2019 में चैंपियन यूनाइटेड स्टेट रहा है। रनर अप नीदरलैंड कहाँ पर हुए थे? तो आप कहेंगे फ्रांस में। 2000 ये इंपॉर्टेंट हो जाता है फीफा वुमन का। फीफा वुमन वर्ल्ड कप 2019 में कहाँ पर हुआ है? नेक्स्ट 2023 में कहाँ होने वाला है? तो 2023 का फीफा वुमन वर्ल्ड कप है, ये ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड यहाँ पर आयोजित होगा। 2018 women hockey world cup, FIFA की नहीं लेकिन 2018 वुमन हॉकी वर्ल्ड कप की बात करें तो चैंपियन नीदरलैंड है, ये इंग्लैंड में हुए थे। बाकी आपको 2019 के में champion FIFA women world cup की रही है यूनाइटेड स्टेट और हुए थे आपके फ्रांस में। नेक्स्ट 2023 में ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में होने वाले हैं। 2023 का एशियाई फुटबॉल कप कहाँ पर होगा? चाइना में। 2023 का एशियाई फुटबॉल कप चाइना में। 2019 का एशियाई फुटबॉल कप यूनाइटेड अरब अमीरात में हुआ था, जिसमें चैंपियन कतर रहा था। सबसे युवा टेस्ट कप्तान कौन है? तो आप कहेंगे राशिद खान, जो अफगानिस्तान से हैं। ये 20 वर्ष 350 जो दिन है इस उम्र में ये टेस्ट कप्तान बने थे। सबसे युवा टेस्ट कप्तान राशिद खान, सबसे युवा ओडीआई कप्तान भी राशिद खान है। यंगेस्ट टी ट्वेंटी कैप्टन है, इनका नाम है वीरेंदीप सिंह। आईपीएल 2020 कौन सा एडिशन है? आईपीएल 2020 तेरहवां संस्करण है और इसका टाइटल स्पॉन्सर है ड्रीम इलेवन, जो इंडियन प्रीमियर लीग 2020 की बात हो रही है, तेरहवां एडिशन। चैंपियन जिसमें रही थी मुंबई इंडियंस और रनर अप रही है दिल्ली कैपिटल। 2023 का क्रिकेट वर्ल्ड कप कहां पर होगा? भारत में होने वाला है। 2019 में इंग्लैंड एंड वेल्स में हुआ था। 2019 के क्रिकेट वर्ल्ड कप में player of the series Kane Williamson रहे थे और बाकी बात करें चैंपियन की तो इंग्लैंड रही थी 2019 में। 2021 का, अब देखिए ये तो आपको पूछा है 2023 का क्रिकेट वर्ल्ड कप भारत में होगा, तो 2021 का जो ICC men's T twenty world cup है ये कहाँ पर होने वाला है? ये अब भारत में होने वाला था लेकिन अभी इसको चेंज कर दिया गया है, ये होने वाला है संयुक्त अरब अमीरात में 2021 का ICC men's T twenty world cup. बाकी जो 2016 का ICC T twenty world cup है ये भारत में हुआ था जिसमें चैंपियन वेस्ट इंडीज़ रहा था। और 2022 का वुमन क्रिकेट वर्ल्ड कप है न्यूजीलैंड में होने वाला। 2017 का वुमन क्रिकेट वर्ल्ड कप है इंग्लैंड एंड वेल्स में हुआ था। तो इसको थोड़ा आप चेंज कर देना, ये यूएई और साथ ही साथ और था ओमान, ठीक है। तो यहाँ पर होने वाला है 2021 का ICC men's T twenty world cup. Next one देखिएगा, फीफा 2022 कहाँ पर होगा? कतर में होने वाला, कोई दिक्कत नहीं, रिपीट हो गया है। आईसीसी वर्ल्ड कप 2019 कहाँ पर हुआ था? ये इंग्लैंड एंड वेल्स में हुआ था। 2019 ODI cricket world cup final में player of the match award किसे दिया गया है? ये देखिए फाइनल मैच का पूछा गया है, ना कि player of the series. Player of the match जो फाइनल हुआ था ओडीआई क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 में, प्लेयर ऑफ द मैच रहे थे बेन स्टोक्स, इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं। ये फाइनल 14 जुलाई 2019 को लॉर्ड्स लंदन में हुआ था, जिसमें दो हज़ार दो सौ इकतालीस रन पर टाई हो गया था मुकाबला। 2019 में जो आईसीसी अवार्ड दिए गए हैं इसमें क्रिकेटर ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया गया बेन स्टोक्स को, test player of the year का पैट कमिंस को, ODI player of the year का रोहित शर्मा को, emerging player of the year का मार्नस लबचगरे को दिया गया जो ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं। तो यहाँ पर पूछा गया सवाल एक बार, ये किसके खिलाड़ी, तो ऑस्ट्रेलिया से हैं। तो आईसीसी ये 2019 के अवार्ड हैं। और जो T twenty international performance of the year 2019 में दीपक चाहर रहे थे, women cricket of the year है एलिस पेरी रही थी। अब देखिए ICC award of the decade 2020 के भी आपको पता होना चाहिए। ICC men's test cricket of the decade 2020 में जो दिए गए हैं वो स्टीव स्मिथ को, ICC male cricketer of the decade Virat Kohli को, ये टेस्ट के हैं स्टीव स्मिथ है, male cricketer of the decade Virat Kohli है, ODI cricketer of the decade Virat Kohli है, T twenty cricketer of the decade Rashid Khan है। और ICC spirit of cricket award जो डिकेड का दिया गया है वो एम एस धोनी को दिया गया। ICC female cricketer of the decade Ellyse Perry को दिया गया है। ICC woman ODI cricketer of the decade का भी एलिस पेरी को, एलिस पेरी को सारे अवार्ड मिले हैं वीमेन कैटेगरी में। ICC men's associate cricketer of the decade Kyle Coetzer को दिया गया है। नेक्स्ट वन देखिएगा, 2019 क्रिकेट वर्ल्ड कप में प्लेयर ऑफ द सीरीज किसे दिया गया था? तो केन विलियमसन को। 2019-20 यूफा चैंपियन लीग का फाइनल मैच किस शहर में हुआ था? तो यूईएफए यानी Europe premier club football tournament है जो, इसका जो चैंपियन लीग हुआ था 2019-20 में, जिसका फाइनल मुकाबला किस सिटी में हुआ था? तो लिस्बन पुर्तगाल में हुआ था, जिसमें चैंपियन बायर्न म्यूनिख रहा था। और Europe premier club football tournament का जो 2020-21 में एडिशन यूईएफए 2020-21 का चैंपियन लीग है, जिसमें चैंपियन रहा था चेल्सा क्लब जो इंग्लैंड से है। इसका फाइनल मुकाबला कहाँ पर हुआ था? पोर्टो पुर्तगाल में हुआ था। नेक्स्ट वन देखिएगा, 2019 Asian women youth handball championship कहाँ पर आयोजित हुआ था? 2019 में Asian women youth handball championship है, ये जयपुर में हुआ था, जिसमें चैंपियन साउथ कोरिया रहा था। 2019 का वर्ल्ड वुमेन हैंडबॉल चैंपियनशिप कहाँ पर? ये जापान में। देखिए इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है, एक तो पूछा गया यूथ का, ठीक है, Asian women youth handball championship Jaipur में, और world women handball championship youth का नहीं है, ये जापान में, जिसमें चैंपियन नीदरलैंड रहा था, रनर अप स्पेन रहा था। 2021 में world women handball championship Spain में दिसंबर 2021 में होने वाला है। 2019 का वर्ल्ड मेंस हैंडबॉल चैंपियनशिप है वो डेनमार्क और जर्मनी में आयोजित हुआ था, जिसमें चैंपियन टीम है वो डेनमार्क रही थी। और 2021 के वर्ल्ड मेंस हैंडबॉल चैंपियनशिप ये इजिप्ट में आयोजित होने वाला है, या फिर जो इजिप्ट में हुआ था ये अभी 2021 वर्ल्ड मेंस हैंडबॉल चैंपियनशिप में, जिसमें चैंपियन डेनमार्क रही है, रनर अप स्वीडन रहा है। 2020 का women youth world handball championship ये क्रोएशिया में होगा, क्रोएशिया में हुआ था, ठीक है। जो ये 2019 का पूछा था ना आपको यूथ वर्ल्ड हैंडबॉल चैंपियनशिप है जो जयपुर और भारत में हुआ था 2019 का Asian women youth handball championship और women youth world handball championship 2020 का क्रोएशिया में। 2023 का एशियाई फुटबॉल कप कहाँ पर होगा? तो ये रिपीट हो चुका सवाल, चाइना में होने वाला है। और 2019 का ये हुआ था यूएई में। अगला सवाल देखिएगा, 18वें एशियन गेम्स 2018 के लिए भारतीय दल का प्रमुख किसे बनाया गया था? तो 18वें एशियन गेम्स 2018 में जो इंडिया आज चैप डी मिशन सीडीएम बनाया गया था एशियन गेम्स 2018 का, वो किसे बनाया गया था? तो बृजभूषण शरण सिंह को बनाया गया है, जो रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रेसिडेंट हैं। इनको भारतीय दल का प्रमुख बनाया गया था अठारहवें एशियन गेम्स 2018 में। इनका नाम है बृजभूषण। और बात करूं डिप्टी चीफ डी मिशन है वो रहे थे राजकुमार सचेती हैं, इनके साथ साथ ये डिप्टी रहे थे जो चीफ डी मिशन के। नेक्स्ट वन देखिएगा, दूती चंद ने 100 मीटर रेस का नेशनल रिकॉर्ड कितने सेकंड में बनाया? तो दूती चंद ने 11.22 सेकेंड, जो 2019 में ये नेशनल रिकॉर्ड बनाया था इन्होंने दूती चंद ने 100 मीटर रेस का 11.22 सेकेंड में। 200 मीटर रेस का इन्होंने 23 जो सेकंड का बनाया है 2018 में। और 2019 में she become the first Indian sprinter to win gold at the Universiade जो गेम हुए थे 2019 में, ये पहली भारतीय स्प्रिंटर जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता है यूनिवर्सियाड गेम में। यूनिवर्सिटी वाले जो हुए थे 11.32 सेकंड का इन्होंने 100 मीटर रेस का समय लिया था, लेकिन जो नेशनल रिकॉर्ड इनका है वो 11.22 सेकंड का जो 2019 में इन्होंने बनाया था।
और बाकी ये एशियन गेम्स में सिल्वर मेडल भी जीत चुकी हैं 2018 के जकार्ता में 100 मीटर और 200 मीटर में। नेक्स्ट देखिएगा 2019 special Olympic world summer games कहां पर आयोजित हुए हैं? 2019 special Olympic world summer games हैं ये अबू धाबी यूनाइटेड अरब अमीरात में हुए हैं। 2022 में जो special Olympic world winter games है ये कजान रशिया में होने वाले हैं। 2017 के special Olympic world winter games हैं ये ग्रेज में हुए थे जो ऑस्ट्रिया में हैं। अगला सवाल देखिएगा आप 2018 का पद्म भूषण किस क्रिकेटर को दिया गया है? सो श्री महेंद्र सिंह धोनी को 2018 का पद्म भूषण दिया गया है, जो क्रिकेटर का स्पेशली पूछा है। और श्री पंकज आडवाणी को 2018 का जो स्पोर्ट है इनका बिलियर्ड्स एंड स्नूकर का आपको पूछ रहे हैं तो ये पंकज आडवाणी को दिया गया है पद्म भूषण 2018। Durand Cup is related to which sport? Durand Cup है किस खेल से संबंधित है? तो फुटबॉल का टूर्नामेंट है। प्रमुख फुटबॉल टूर्नामेंट में आपकी एक तो रोवर्स कप है, संतोष ट्रॉफी है, सुब्रतो कप है, डुरंड कप, आतुष आशुतोष कप है, मर्डेका कप है, यूरो फीफा सीजर्स है, ये सभी प्रमुख फुटबॉल टूर्नामेंट है। इसमें डुरंड कप भी आ जाता है फुटबॉल का। आईपीएल में सबसे तेज 5000 रन पूरे करने वाले खिलाड़ी कौन है? तो आईपीएल में सबसे तेज 5000 रन पूरे करने वाले खिलाड़ी कौन है? इनका नाम है दोस्तों ये हैं सनराइजर हैदराबाद के कप्तान डेविड वार्नर हैं। 2020 में ये इन्होंने सबसे तेज 5000 रन पूरे किए हैं। किसमें? आईपीएल में सबसे तेज 5000 रन पूरे करने वाले खिलाड़ी डेविड वार्नर है, सनराइजर्स हैदराबाद के कप्तान। 2020 में रिकॉर्ड बनाया है। इन्होंने विराट कोहली का रिकॉर्ड तोड़ा है। डेविड वार्नर ने केवल 135वें पारी में 5000 रन आईपीएल में पूरे किए हैं। और इसी के कोहली की बात करूँ तो इन्होंने 5000 रन है वो एक सौ सत्तावन पारी में, तो सबसे तेज का आपके वार्नर हो जाएगा। बाकी Suresh Raina Indian Premier League में 5000 रन तक पहुंचने वाले पहले क्रिकेटर है, तो प्रथम क्रिकेटर है वो सुरेश रैना है। किस खिलाड़ी का नाम सी आर सेवन है? तो सी आर क्रिस्टियानो रोनाल्डो पुर्तगाल के ये फुटबॉलर हैं। किस टेनिस खिलाड़ी पर 2019 में 10,000 यूएस डॉलर का जुर्माना लगाया गया था? तो टेनिस खिलाड़ी का पूछा है जिन पर 2019 में 10,000 यूएस डॉलर का जुर्माना लगाया गया था, तो अमेरिका की स्टार महिला टेनिस खिलाड़ी सेरेना विलियम्स पर, क्योंकि सेरेना ने ग्रैंड स्लैम विंबलडन के दौरान टेनिस कोर्ट को नुकसान पहुंचाया था, इसीलिए सेरेना विलियम्स पर जो अमेरिका की स्टार महिला टेनिस खिलाड़ी उन पर 10,000 यूएस डॉलर का जुर्माना लगाया गया था। किस खिलाड़ी ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 20,000 रन पूरे नहीं किए हैं? इनमें से किस खिलाड़ी ने इंटरनेशनल क्रिकेट में 20,000 रन नहीं बनाए हैं ये पूछा है, तो इनमें से सुनील गावस्कर हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में इन्होंने 20,000 नहीं, आप देख सकते हो 3,092 रन ओडीआई में बनाए हैं, 10,122 रन है इन्होंने टेस्ट में बनाए हैं और टी ट्वेंटी में इनके रन नहीं हैं, तो ये 20,000 नहीं होते हैं। बाकी विराट कोहली बना चुके हैं 22,458 रन है, जिसमें 12,000 ओडीआई हैं, 2,928 टी ट्वेंटी है, 7,490 टेस्ट में, तो यहाँ से 20,000 से ज़्यादा हो जाते हैं। सचिन तेंदुलकर हैं, ये टोटल जो रन देख सकते हो ओडीआई में इनके रन हैं 18,426, 10 रन इनके टी ट्वेंटी में है, 15,921 रन टेस्ट में है सचिन के, जो ऑप्शन दे रखा था। ब्रेन लारा की बात करें तो 10,400 रन है ओडीआई में, 11,953 रन है टेस्ट में, तो इन सभी के 20,000 से ज़्यादा हैं।
और जो सुनील गावस्कर के नहीं है, तो ये करेक्ट हो जाएगा। भारत इंग्लैंड टेस्ट सीरीज 2021 में प्लेयर ऑफ द सीरीज किस खिलाड़ी को दिया गया है? प्लेयर ऑफ द सीरीज जो 2021 में भारत इंग्लैंड टेस्ट सीरीज में दिया गया है वो किसे दिया गया है? रविचंद्रन अश्विन को दिया गया है, जिसमें इस सीरीज को टेस्ट सीरीज जो भारत इंग्लैंड की हुई है 2021 में, भारत ने ये सीरीज चार मैच की श्रृंखला को तीन एक से जीता था। टी ट्वेंटी सीरीज है, इसका विराट कोहली को दिया गया है प्लेयर ऑफ द सीरीज, जो कि भारत जीत चुकी है पांच मैचों की श्रृंखला को तीन दो से। वनडे में जो प्लेयर ऑफ द सीरीज है जॉनी बेयरस्टो को दिया गया है, जो इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं। ये इंडिया ने जीती है तीन मैचों की सीरीज को दो एक से। तो ये भारत इंग्लैंड सीरीज दो हज़ार इक्कीस में सारे कवर हो चुके हैं। फरवरी 2021 में अपने सौवें अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट मैच में दोहरा शतक लगाने वाले एकमात्र खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो सौवें अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट मैच में दोहरा शतक लगाने वाले फरवरी 2021 में एकमात्र खिलाड़ी जो रूट है, जो इंग्लैंड के कप्तान हैं। पूर्व ऑस्ट्रेलियाई कप्तान रिकी पॉन्टिंग अपने सौवें टेस्ट में दोनों पारी में शतक लगाने वाले एकमात्र क्रिकेटर हैं। अगला सवाल देखिए, इन्होंने दोहरा मनाया है। One day international one day international में तीन दोहरा शतक लगाने वाले एकमात्र खिलाड़ी कौन है? ओडीआई वनडे में तीन दोहरा शतक लगा चुके हैं रोहित शर्मा। ओडीआई में दोहरा शतक लगाने वाले प्रमुख खिलाड़ी आप देख सकते हो, जिसमें भारतीय खिलाड़ी सचिन तेंदुलकर, इन्होंने सबसे पहले 200 रन बनाए थे जो वनडे में उन्होंने उनका पहला दोहरा शतक है किसी भी खिलाड़ी का। 2010 में दक्षिण अफ्रीका में ये दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ इन्होंने 200 रन नाबाद बनाए थे। ओडीआई में सबसे पहले डबल शतक लगाने वाले खिलाड़ी सचिन तेंदुलकर। फिर वीरेंद्र सहवाग 219 रन बना चुके हैं ओडीआई में 2011 में वेस्टइंडीज के खिलाफ हैं। रोहित शर्मा ये तीन बार दोहरा शतक लगा चुके हैं। वनडे में 200 रन बनाए थे, 209 रन थे, दो थे, 208 रन थे। ओडीआई में एक मैच में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन है? रोहित शर्मा। एक मैच में सबसे अधिक वनडे में रन बनाए थे रोहित शर्मा ने, दो रन है। जो श्रीलंका के खिलाफ 2014 में सबसे अधिक बार ओडीआई में दोहरा शतक लगाने वाले खिलाड़ी भी कौन है? रोहित शर्मा है, तीन दोहरा शतक। टेस्ट में आपको रिकॉर्ड पता होना चाहिए तिहरा शतक का, तो टेस्ट में तिहरा शतक लगाने वाले भारतीय खिलाड़ी वीरेंद्र सहवाग 309 रन, वीरेंद्र सहवाग 319 रन, करुण नायर 303 रन है। तो ये दो खिलाड़ी हैं जिन्होंने टेस्ट में तिहरा शतक लगाया है। वीरेंद्र सहवाग ने दो बार, करुण नायर ने। टेस्ट मैच में एक पारी में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन है? ब्रायन लारा, 400 रन नाबाद बनाए थे जो वेस्ट इंडीज के, 204 में ये इंग्लैंड के विरुद्ध में। नेक्स्ट वन देखिएगा, जनवरी 2021 में India and Australia test series में player of the series Pat Cummins रहे हैं। तो जनवरी 2021 में इंडिया ऑस्ट्रेलिया टेस्ट सीरीज है जिसमें player of the series Pat Cummins रहे थे। भारत ने ये श्रृंखला चार मैचों की दो एक से जीती है। वनडे इंटरनेशनल देखिए पूरी जो टेस्ट की हुई है, वनडे की हुई है, टी ट्वेंटी हुई है, इनमें प्लेयर ऑफ द सीरीज कौन रहे जो अभी हाल ही में 2021 में हुई है, ये सभी आपको पता होना चाहिए, स्पेशली भारत और अन्य देश के विरुद्ध में। वनडे में player of the series Steve Smith रहे हैं और ऑस्ट्रेलिया ने ये सीरीज जीती थी वनडे में जनवरी दो हज़ार इक्कीस में जो भारत और ऑस्ट्रेलिया की हुई है। टी ट्वेंटी में player of the series Hardik Pandya रहे हैं। तो ये तीनों ही मैंने आपको बता दिया। कौन सी हॉकी से संबंधित ट्रॉफी है इनमें से?
तो रंगास्वामी कप है ये हॉकी से संबंधित है, ईरानी कप है ये क्रिकेट से संबंधित है, डेविस कप है ये टेनिस का है और सुब्रतो है ये फुटबॉल का। तो सारे यहाँ पर कवर हो गए हैं। इंडिया नेशनल फुटबॉल टीम के कोच कौन है? तो इगोर स्टिमैक हैं। नेशनल जो मेल फुटबॉल टीम के कोच इगोर स्टिमैक हैं। कप्तान सुनील छेत्री हैं फुटबॉल टीम के। India's men national field hockey team के कोच ग्राम रेड हैं, कैप्टन मनप्रीत सिंह हैं, क्रिकेट के रवि शास्त्री कोच हैं। फुटबॉल से संबंधित ट्रॉफी कौन सी है? तो ऑप्शन में जो संतोष ट्रॉफी था वो हो जाएगा, बाकी रोवर्स कप है, संतोष ट्रॉफी, सुब्रतो है, Durand, Ashutosh Merdeka, Euro FIFA scissors, ये सभी फुटबॉल के हैं। और अगला सवाल देखिएगा आप, दिसंबर 2020 तक भारतीय नेशनल फील्ड हॉकी टीम के कोच कौन रहे हैं? तो ग्राम रेड हो जाएगा, रिपीट हो गया सवाल, ग्राम रेड इसका करेक्ट है। अंतिम सवाल, एशियन गेम्स 2018 में ओपनिंग सेरेमनी में भारतीय ध्वजवाहक कौन थे? तो एशियन गेम्स 2018 की ओपनिंग सेरेमनी में भारतीय ध्वजवाहक जो फ्लैग बियरर थे वो थे नीरज चोपड़ा। कौन थे? नीरज चोपड़ा थे। और बात करूं क्लोजिंग सेरेमनी में भारतीय ध्वजवाहक की तो वो थी रानी रामपाल थी। इंडिया की इसमें आठवीं रैंक रही थी। 2018 के Asian Games Jakarta and Palembang Indonesia में हुए हैं। तो इसी के साथ टोटल 121 सवाल कंप्लीट हो चुके हैं जो स्पोर्ट यानी खेल जगत से जुड़े हुए एनटीपीसी एग्जाम 2020-21 में पूछे गए हैं। सारे सवाल एक्स्ट्रा फैक्ट जो भी अपडेटेड डाटा है करंट अफेयर्स की दृष्टि से उसी के सहित कवर हुए। तो लाइक करते हुए वीडियो को एंड करना। जो भी कैंडिडेट चैनल पर न्यू है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर हिट कर देना। मिलते हैं ऐसे ही किसी नए करंट अफेयर्स टॉपिक के साथ, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।